कहा जाता है जूसी के निकटकी प्रियाग छेत्र की घटना है महरशी च्यवन गंगाजी के जल में प्रविष्ट होकर प्रणायम चड़ा करके भजन कर रहे थे तब कर रहे थे सैकड़ो वर्ष उनको व्यतीत हो गए एक समय की बात है कुछ मशुवारों ने जाल डाला और जाल को जब ये खीचने लगे तो उस जाल में लिपट करके फस करके महरशी च्यवन चले आए मशुवारे तो सोच रहे थे कि जाल कुछ वजन लग रहा है लगता है को बड़ी मचली पकड़ में आई है पर मचलियां तो छोटी छोटी पकड़ में आई थी महरशी सेवाल से सने हुए जाल में लिपटे हुए महरशी च्यवन बाहर आ गए उन रिशी को देख करके वे मचुवारे वे मलाह मत से जीवी वे थर-थर कापने लगे क्योंकि जब आज की विकट भौतिक परिस्थितियों में जहां संस्कार और सदाचारों का निरंतर हरास हो रहा है आज ही संत वेश के प्रती भारती प्रजामे स्रद्धा है इस बात का महराजी हमें बार बार अनुभो होती है हम सची कहें आप लोगों की स्रद्धा को देख करके हमें अपने आप में गलानी होती है आप लोगों की जैसी पवित्र स्रद्धा है वैसी स्रद्धा के लायक हम नहीं वैसी पात्रता हमारी नहीं है इसलिए हमें तो आप ही बड़े महात्मा के रूप में दिखाई पड़ते हैं जिसने एक सामान्य मनुष्च के पृति इतनी स्रद्धा और आधर की भावना रखी वही है तो यह यहां की मिट्टी का संस्कार है कि संत के वेश के पृति स्रद्धा यद्यपी संतों के इस पवित्र वेश को कलंकित करने की कसर छोटे मोटी की बाद छोड़ दो बड़े बड़े लोगों ने भी नहीं छोड़ी और आज भी बड़ी घटनाएं हो रही हैं लेकिन फिर भी भारती यता ये कहती है संत का वेश दिखाई पड़े तो वंदन करो शद्धा करो और वो तो उस जमाने की बात है पाउरानिक वैदिक काल की बात है उस समय तो बड़ी शद्धा थी वे मचवारे थर थर कांपने लगे और उन्होंने का महराज मेरे अपराद को छमा करें हम नहीं जानते थे आप बजन कर रहें आपको हम मुक्त करतें बोले नहीं ऐसे मुक्त करो गोगे तो मैं शापित कर दूँगा तुमने इतना स्रम किया जाल डाला हमको बाहर निकाला अब हमको बेच करके और अपने ग्रास्था स्रम को चलाओ तुम तो मत्सी जीवी हो जाल में फसके जो आजा उसको बिचो बिचारे घवडा गए उस समय वहाँ प्रतिष्ठानपुर में गद्धी पर महराजा नहुष बिराजमान थे मचवारे नहुष के पास गए और नहुष के पास मचवारे ने जाकर के कहा नहुष के पास मच्वारों ने जाकर के कहा कि हे भगवन ऐसी ऐसी घटना घट जुकी है अब हम क्या करें आप हमारे लिए उपाय बताईए हम क्या करें नहुष दोड़े हुए नहुष दोड़े हुए निकट आ गए आकर के उन्होंने महर्शी च्यवन को सरद्धा पुर्वक प्रणाम किया और महराज सरद्धा पुर्वक प्रणाम करने के पस्चाथ उनसे प्रार्थना की कि आप दोखे से इन मच्वारों के जाल में आ गए हैं इसलिए अब आपके चरणों में हमारी प्रार्थना है आप क्रपा करके पधारें और जैसे आप तप कर रहे थे उसी प्रकार से पुनह आप तप में प्रवर्थ हो जाएं आप तपस्या में लग जाएं यह सुन करके उन्होंने कहा राजन आपके सुहार्थ का हम आदर करते हैं किन्तु यह बिचारे गरीब मच्वारे इन्होंने इतना स्रम किया है तो इतना स्रम जब किया है तो इस स्रम का फल उन्हें मिलना चाहिए इस स्रम का फल मलना चाहिए इनको क्या हमारा मूल दे दो इनको और फिर हम मुपते हैं तपस्या के लिए नहुश बोले मैं एक सहस्त्र स्वरन मुद्रा इन मच्वारों को दे करके और आपको मुक्त करता हूँ च्यवन ने डांटते हुए कहा राजन तुम्हारा विवेक कहा चला गया एक रिशी का मूल्य केवल एक सहस्तर स्वर्ण मुद्रा बोला महराज भूल हो गई एक लक्ष श्वर्ण मुद्रा ये भी मेरा मुल्य नहीं एक करोड स्वर्ण मुद्रा ये भी मेरा मुल्य नहीं आधा राज ये भी मेरा मुल्य नहीं संपुर्ण राज ये भी मेरा मुल्य नहीं मेरा उचित मुल्य दे करके मुझे मुक्त करता अब तो बड़ी समश्या थी राजा ने अपनी सारी सामर्त नियौछावर करने का निड़ने कर लिया तक वो बिचरने लगा उसी समय गोजात नाम के एक रिशी का नाम आया माहावावजाद उनकी उत्पत्ती गाय के पेट से ही हुई थी गोजात नाम के रिशी उन्होंने नहुश को चिन्तित देख करके उनकी समश्या का समाधान किया और कहा महाभाग नहुश एक रिशी का मूल्य एक गाय ही है इसलिए तुम मच्वारों को एक पयस्वनी सीधी साधी गाय दे दो और ऐसा ही किया गया नहुश ने एक सुन्दर सुलक्षना घटोधनी पयस्वनी गाय को जैसे ही मच्वारों को दिया उस समय चिवन महरिशी बोले राजन तुमने हमारे मूल्य से अधिक मूल्य मच्वारों को दे दिया गाय का गाय की समता रिशी नहीं कर सकते बहुत ध्यान से सुनने वाली बात है भगवान की समपूर्ण मूख सृष्टी में गाय सृष्ट है ऐसी बात नहीं भगवान की संपुर्ण स्रिष्टी में मनुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् गाय की समता एक तपोधन तत्वग ये रिशी नहीं कर सकता है फिर गाय की समता कौन कर सकता है संसार में राजा का महत तो सबसे ज़्यादा है राजा न हो तो अराजकता पहल जाएगी सबका रक्षक, सबका पालक, सबका पोशक राजा होता है वह वी धर्मशील हो, सदाचारी हो, तब तो कहना ही क्या है और वह सब्त दीप बती पृत्थी का एक चत्र सम्राट दिलीप वो प्रस्तुत है सिंग के आगे मस्तक जुकाए हुए कि तुम मेरा भक्षन करके अपनी भूख रुजालो, किन्त मेरे गुर्देव की गाय को छोड़ दो अरे तुम बड़े मूर्ख मालूम पढ़ते हो, अपने गुरुजी को एक लाख गाय देकर संतुष्ट कर देना एक गाय को क्यों मुक्त कराना चाहते हो, और तुम संतान की प्राप्ती के लिए अनुष्टान कर रहे हो, और तुम ही नहीं रहोगे तो संतान कैसे होगी, सूरिजवन से क्या क्या होगा, बोले आपको ये सब चिंता करने की आवश्यक्ता नहीं है चक्त्रवर्ती संब्राठ से भी अधिक मूल एक गाय का है ब्राहमन से अधिक मूल एक गाय का, साधू से भी अधिक मूल एक गाय का और महराजी, हमें तो विश्वास है कि हम अतिश्ययक्तिया अनुचित बात नहीं कह रहे हैं भगवान से भी मूल एक जादा गाय का, श्री कृष्ण हम सब के इष्ट है और श्री कृष्ण से प्रार्थना की जाए, कि आप हमारे इष्ट हैं, आपका भी कोई इष्ट देवता है तो स्री कृष्ण का इष्ट गाय है, इष्ट की चरणरज ली जाती है धाकुर जी पीछे पीछे चलते हैं, गोचारण के समय चलते हैं तो महर्शी च्यवन ने जो महिमा कही थी, उस महिमा के कुछ श्लोक कहने का आज विचार है उन श्लोकों कह करके, फिर भागवजी के प्रसंग को हम आगे बढ़ा है च्यवन उवाचव, च्यवन कह रहे है कीर्तनम, श्रवनम, दानम, दरसनम, चापिपार्थिव, गवाम, प्रशस्यते वीर, सरवपापहरं शुवं भगवान की नवदा भक्ती का तो प्रहलाजी ने वरणन किया है अब यहाँ गाए की नवदा भक्ती का च्यवन जी वरणन कर रहे है वो ले गाए के नामों का संकीर्तन करना कीर्तनम गाए के नामों का कीर्तन करना गाए की महिमा को सुनना गो कथा का स्रवण करना कीर्तनम श्रवणम दो हो गई दानम विधी पुरुवक किसी अग्निहोत्री ब्राह्मन को गोदान करना गाए का दर्शन करना कितनी हो गई कीर्टन श्रवन दान और दर्शन चार और गायों का यशो गायन करना उनका यश गाना कहते हैं ये साधन संपुर्ण पापों को नश्र करने वाले हैं और जीवों का परम कल्यान करने वाले हैं हे नहुष गावो लक्ष्म्या सदा मूलं गावो लक्ष्म्या सदा मूलं गोशु पाप्मान विद्यते अन्यमे वसदा गावो देवानाम परमम अवी हे नहुष समस्त प्रकार की संपतियों का मूल गाए अर्थ शास्त्र के प्रणेता महर्शी कौटिल्य ने भी अर्थ का मूल जो है वो गाए को माना है महर्शी चिवन कह रहे हैं यदि मनुष्य लक्ष्मी प्राप्त करना चाहता हो सास्वत संपति की प्राप्ति करना चाहता हो तो मनुष्य का करतव है वह गो माता का सेवन करे गो भक्ति करे गो उपासना करे जिसके वन्स खांदान में गो भक्ति गो उपासना होती है उसके खांदान में कभी कोई संसकार श्टूनि व्यक्ति उत्पन नहीं होता उसके घर को लक्ष्मी छोड़ कर कहीं जाती और गो उपासना नहीं है गो ग्रास नहीं है गो भक्ती नहीं है तो आपकी जो सम्रद्धी है वो टिकाउ रहने वाली नहीं इसलिए संपुर्ण लक्ष्मी का मूल गाय है और गोशु पापमाना विद्यते गायों में अनुमात्र भी किसी प्रकार का कोई पाप नहीं है दोश नहीं है तमोगुण नहीं है अरे भाई जिसके मलमूत्र में गोमे और गोमूत्र में जिसके ऐसी अपूर्व सात्विक्ता का निवाश हो वह गाय सात्विक्ता का कैसा पुझ है इसका वर्णन करने की समता वानी में नहीं है संतों की बड़ी महिमा है बहुत महिमा है संतों की संतन की महिमा रगुराई बहुभी दिवेद पुरानन गाई ब्रामनों की बड़ी महिमा है संतों की बड़ी महिमा है लेकिन किसी ब्रामन किसी संत के मलमूत्र की महिमा नहीं है मलमूत्र तो त्याजी ही होता है और गाय के गोवें गोमूत्र की ऐसी महिमा है जिसके विना ना तो पंचगवी बन सकता है न जिसके विना कोई वैदिक कृत्य हो सकता है न जिसके विना यग्य संभार विशुद्ध हो सकता है इसलिए महराजी करमकांट के गृंतों में लिखा है यग्य संभारान पंच गव्ये ना भ्युक्षे पंच गव्य से यग्य की सामगरी का सिंचन करने के बाद ही वह तिल जो चावल कास्थ आदी यग्य में प्रयोग के योग्य होता है कहां तक कहेंए जो माला है ना इस माला का संसकार भी बिना पंच गव्य के संभो नहीं है पंच गव्य से ही माला का संसकार होता है पीपल के पते पर रख करके पंच गव्य से इसनान आधी करा के तब माला का संस्कार होता है बिना पंच गव्य के माला जपके योग्य नहीं होती है बिना पंच गव्य प्रासन के कर्म करने की योग्यता नहीं है इसलिए गोशु पापमाना विद्यते गायों में अनुमात्र दोश नहीं है अन्यमेवसदा गावो अन्यकार्थ है प्राण गाय सबका अन अर्थात प्राण है जैसे प्राण के विना जीवन संभव नहीं ऐसे ही गाय के विना जीवन संभव नहीं इसलिए संतों ने वाक्य दिया है गाय बचेगी तो देश बचेगा देश नहीं बचेगा महराज गाय बचेगी तो सारी प्रकृती बच जाएगी गाय बचेगी तो सारा ब्रह्महंड सुरक्षित हो जाएगा बहुत महिमा है गाय की सबसे बड़ी महिमा की बात ये है कि गाय प्रत्वी जलतेज वायू आकास ये जो पाँच इस्थूल प्रकृती है इसे तो पवित्र करती ही है सुक्ष्ण प्रकृती गीता जी के अनुसार जो मनबुद्धी और अहंकार है उसको भी गाय पवित्र करती है भूमिरापो नलो वायू खंबनो बुद्धिरिवचो अहंकार इतियम में भिन्ना प्रकृतर श्रधा तो संपुरुन अश्रधा प्रकृती को सुद्ध करने की सामर्थ गाय में है ऐसी सामर्थ अन्य किसी में भी नहीं है इसलिए गोशु पापमान विद्यते गाय में रंचमात्र दोश नहीं है और महराज चवण जिसी कह रहे है मनुष्यों का प्राण तो गाय है ही है मनुष्यों का जीवन तो गाय है ही है देवताओं का प्राण जीवन भी गाय है क्योंकि देवताओं का आहर यग्य है और यग्य बिना पंच गव्य के संभव नहीं है आज महराजी यग्य खूब हो रहे हैं ख गिता है कि नहीं इसके विचार की अनिवार्यता नहीं रहेगी विचार करना चाहिए आविधी पूर्वक जो यजन करते हैं उससे सात्विक्ता नहीं बढ़ती है आपितु राक्षसों का बल बढ़ता है आसुरी शक्ति प्रबल होती है बाजार के घी में चर्वी आ रही है ये बात खूब प्रमानित हो चीकी है